देवास जिले के बागली के तहसीलदार और कर्मचारी द्वारा ड्राइवर से बदसलूकी कर चाबी छीने जाने का मामला अब कलेक्टर तक पहुंच गया है। मामले की गंभीरता को देखते हुए कलेक्टर ने बागली एसडीएम को जांच सौंपकर कार्रवाई करने की बात कही है। दरअसल मामला बागली में हाल ही में स्थानांतरित होकर आई नवागत तहसीलदार ज्योति जाटव से जुड़ा हुआ है। ज्योति जाटव द्वारा 14 अप्रैल को तहसील में अनुबंधित वाहन को निजी उपयोग करते हुए इंदौर ले जाया गया था। ड्राइवर और वाहन मालिक शकूर खान ने जब वाहन को जिले की सीमा से बाहर ले जाने से मना किया तो तहसीलदार जाटव और उनके कर्मचारी वीरेंद्र सिंह ने ड्राइवर शकूर खां को बागली चापड़ा मार्ग पर रास्ते में उतार दिया और गाड़ी की चाबी भी छीन ली। इतना ही नहीं, उन्होंने शकूर खां का मोबाइल भी फेंक दिया। पीड़ित शकूर खां का वाहन आज भी तहसीलदार के पास है, जबकि उक्त वाहन की अनुबंध अवधि पूर्व में ही समाप्त हो चुकी है। बावजूद इसके शकूर खां को वाहन नहीं दिया जा रहा है। इस संबंध में पीड़ित शकूर खां ने कलेक्टर ऋषभ गुप्ता को शिकायत करते हुए वाहन दिलाने और तहसीलदार पर कार्रवाई करने की मांग की है। पहले सुनिए पीड़ित शकूर खां की परेशानी उन्हीं की जुबानी।
सर ने क्या के बोले देखते हैं हम कार्रवाई करके कार्रवाई के निर्देश करेंगे देंगे आपको बिल्कुल।
मामले में कलेक्टर ऋषभ गुप्ता ने एसडीएम को जांच सौंपी है। कलेक्टर ने क्या कहा, अब वह भी सुनिए।
हाँ, ये मामला एक संज्ञान में आया है ऐसा तहसील बागली में इस प्रकार का गाड़ी के संबंध में एक इशू आया है। इसमें एसडीएम महोदय को जांच के आदेश दिए हैं और प्रयास रहेगा अगले सप्ताह ये मामला हल हो जाए।
बहरहाल ट्रांसफर होकर बागली आई तहसीलदार ज्योति जाटव अपने व्यवहार के कारण चर्चा में है। राजस्व न्यायालय में वह कुर्सी के पीछे लठ लेकर बैठती है। कई लोगों ने उनके खराब व्यवहार की शिकायत की है। शकूर खां के साथ हुई इस घटनाक्रम से भी लोगों में नाराजगी है।